वेलकम टू माई चैनल आज देखिए फ्रेंड्स मैं आप लोग के लिए थम सॉक्स लेकर आयूं जो की बहुत ही इजी है बहुत खुबसूरत इसकी डिजाइन है तो इसकी देखिए इसका बॉर्डर मैंने आप लोग को बता ही दिया है आप मेरे वीडियो पर जाके देख सक पर जाके हैं मेरे चैनल पर इसका बॉर्डर मैंने बनाना बताया है यह दिखिए सॉक्स फ्रेंड्स मैं और शेड्स नंबर से छे नंबर के लिए बना रही हूं और इसमें मैंने रेट और वाइट कलर यूज खिया है आप दो कलर कोई सा भी ले सकते हैं जिसके लिए पर मैंने डिजाइन बनाई हुई है तो एक सलाई हमारी वाइट बनेगी तो वाइट को हम सिंपल निट करते हैं उल्टा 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 हम बुनकर सेंटर में आते हैं आप मैंने 45 फंदे लिए हुए है 20 फंदे एक साइड होंगे 20 फंदे एक साइड होंगे बीच का एक फं अगर वंद है उस पर हमारी डी जायम बनेगे तो चलिये हम सेंटर सब वांचे करते हैं Barnum पांच, छे और एक स्ताथ, साथ फंदा हमारा यहां पर एक फंदे का हमारा साथ फंदा हुआ यह वाला पार्ट हम बना रहें, फिर उनको आगे करके हमने सारे फंदे को उल्टा-उल्टा बूल लेना है, अब देखें फ्रेंड्स हम यहां पर पीछे से रेट कलर लगा क्योंकि आगे से हमारा यह डिजाइन बनेगा, तो पीछे से उल्टा-उल्टा करके हम रेट कलर को लगा देंगे, और फिर आगे से हम वाइट कलर का डिजाइन बनाएंगे, तो फ्रेंड्स यह डिजाइन की वज़े से ऐसा हम करना पड़ रहा है, क्योंकि यहां पर हमने बॉर्डर बना दिया है, तो इसलिए तब देखिए आगे की साइट से हम रेट कलर लगा देंगे, तब हमारी डिजाइन बनना स्टार्ट होगी, तो चलिए हम आगे तक बुन कर आते हैं, पीछे की साइट से उल्टा-उल्टा, अब देखिए फ्रेंड्स हम वाइट कलर का अब देखिए हमारी डिजाइन सुरू हो रही है, तो तीन फंदा हम सफेद से बुनेंगे, देखिए पहले ये डिजाइन के लिए तीन फंदे हम सफेद से बुने, एक उतार लेंगे, फिर तीन फंदा हम बुनेंगे, वाइट से एक उतार लेंगे, फिर हम बुनेंगे ती फिर हम एक उतार लिए, तीन फंदे हम बुने, एक फंदा हम उतार लिए, फिर हम तीन फंदा बुनेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदा हमने बुना, एक हम यहां से यहां से उतारेंगे, अब देखिए हम सेंटर में आ गये हैं, फिर हमारे यहां पर सेंटर वाले फंदे में, एक फंदे का साथ फंदा बनाना है एक उनको आगे लिया दो फिर उनको पीछे किया तीन चार पांच च्छ और एक साथ ये देखे साथ हो गया तो हम बार बार ये ही प्रोसेस करेंगे जब सेंटर में पहुचेंगे या पर जैसे साथ फंदे हमने लिये तो तीन एक साइट करेंगे तीन एक साइट तो तीन तीन छे हो गया एक जो सेंटर ओला फंदा होगा उसी में हमने बार बार एक फंदे का साथ फंदा करना है एक फंदा में ऐसे उतार लेंगे फिर तीन फंदे हम बुनेंगे एक फंदाम उतार लिए तीन फंदे हम बुने फिर एक फंदाम ने उतार लिया तीन फंदा बुना ऐसे ही ये हमारी डिजाइन हमेशा बनती जाएगी आगे की साइट से आपने यही करना है यह देखिए सिर्फ यह last में हमने तीन दो फंदे बचशे हैं तो दो लज़े हैं आप देखिए आपने क्या करना है बैक साइट से हम सारे फंदे सीधे सीधे बूनेंगे, जो फंदे हमने बूने हैं उनको बून हम ने बूनेंगे जो हमने उतारा है उसको उन को अपनी साइट करके उतार लेंगे, फिर देखिए इन तीनों फंदों को हम बून लेते हैं, उन को पीछे की साइट लाएंगे, इस फंदे को ऐसे उतार लेंगे, फिर देखिए इन तीन फंदे को हम बून लेंगे, उन को अपनी साइट लाएंगे और इसको उतार भूल नहीं है अब देखिये अब पीछे क्या उसको उतार लिए अब देखिये फ्रेंट्स ये जो हमारे साथ बंदे बने हैं इनको भी हम उल्टे साइड से सारे फंदे को हम सीधा सीधा बुनेंगे दो तीन चार पांच छे साथ उनको अपनी साइड लाएंगे इसको उतारेंगे उनको पीछे की साइड ले जाएंगे तीन फंदे को हम सीधा सीधा बुनेंगे फिर उनको अपनी साइड लाएंगे, इस हंदे को उतारेंगे, देखिए, इसको उतार लेंगे, ये तीन फंदे हैं, बून देंगे, ये देखिए फ्रेंट्स, हमारी डिजाइन ऐसे बनेगी, अब हमने देखिए, रेट कलर से, यहां पर देखिए, रेट कलर से हमने दो सलाई बूननी है, एक आगे से ले जाएंगे, एक पीछे से, दो सलाई हम, उल्टे सीधे की बूनेंगी, मतलब सीधे की साइड से, सीधा सीधा, उल्टे की साइड से, उल्टा उल्टा बून कराएंगे, फिर ऐसे ही हमारी डिजाइन बनेगी, एक उतारेंगे हम, तीन बूनेंगे, ऐसे ही, यह डिजाइन देखिए फ्रेंट्स हमने एक तो तीन चार पांच छे डिजाइन आपने ऐसे बना लेनी है छे डिजाइन बनाने के बाद आपको हाफ आफ फंद मत्तब अगर आपके सौ या सौ फंदे अगर हो गए एक्ट्रा भी हो सकता है कम भी हो सकता है 120 तक भी हो सकता है वो फंदे बढ़ते रहते हैं एक फंदे का साथ फंदा होता है तो समझ लीजिए फंदे बढ़ते हैं तो आपको जितना फंदा है उसका आधा कर लेना है देखिए मैंने आधा एक साइट किया है आधा एक साइट दूसरी सलाई पर करने की बाद आपने क्या करना है 20 सलाई बुनना है दोनों साइट से उल्टा उल्टा या दोनों साइट से आप सीधा सीधा बुने जैसा भी बुने लेकिन ये गाटर रिष्टी जाना चाहिए यानि उल्टी उल्टी बुनाई उसके बाद देखिए आपने क्या करना है यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पांच 从 10-10 line, 30-10 line की निटा ने 20-10 लाइन यानि 20 सलाई उसके बाद हम ने देखिये यहाँ पर 10 फंदे को बंद कर दिया है आब इतने 15 वसक्ष ए बाकी के जो прंदे वच्चे हैं उनको हमने इसी सलाई पर छोड़ देना है अब फिर इस साइड हम उनको लगा के 20 सलाई बुनेंगे जैसे यहाँ पर मैंने बुना है चार लाइन के बाद मैंने एक वाइट लगा दिया है यह आपके उपर डिपेंड है आप वाइट लगाते हैं या नहीं याप सिंपल भी बिन सकते हैं यह वाली पट्टी को तो यहाँ पर भी टोटल हमने 20 सलाई बुनना है उसके बाद 10 फंदे हम बंद कर देंगे 10 फंदे बंद करने के बाद फिर हम यह दोनों पार्ट लेके ऐसे उल्टा करेंगे मैंने कई बार आप लोग को सॉक्स में बनाना बताया आप कोई भी सॉक्स की वीडियो देख सकते हैं उसमें आप लोग समझ जाएंगे कि यहाँ पर फंदे को जोडते कैसे उसके बाद हम तीसरी सलाई लेके फंदे को यहाँ पर जोड देंगे फिर जो हमारा दस दस फंदा रहेगा यह वाला उसको हमने ऐसे करके सिल देना है तो यह हमारा ऐसे करके उस पार्ट को भी पीछे से यह वाला भी और वो तो यहाँ पर हमारा यह अंगूठे वाला पार्ट बन जाएगा तो फ्रेंट्स वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले समझ में ना आया हो तो जरूर आपरो पूछे थैंक्स वराचिंग